हाय गाइस, नमस्ते। आप सभी का मेरी channel world flower seven sixty tarot पे स्वागत है गाइस। आप सब कैसे हो? I hope आप सब ठीक ही होंगे गाइस। तो आज की हमारी रीडिंग है gemini यानी मिथुन राशि के लिए आपकी Love Prediction june महीने की क्या है। ये एक General Reading है, सभी बातें सभी के साथ Rasonate नहीं करेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं गाइस। फर्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं कि आपके पार्टनर आपको प्यार करते हैं या नहीं। एनर्जी किसी की भी हो सकती है, ओके। आपसे Rasonate होती है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए गाइस, ओके। तो चलिए gemini, क्या आपके पार्टनर आपको प्यार करते हैं या नहीं? King of cup, knight of swords, the fool, okay, nine of pentacle, strength. आपकी कार्ड तो बहुत ही पॉजिटिव है। बॉटम टू टेक हमारे पास है पेज ऑफ वॉन्ड्स, ओके। तो थोड़े साई स्वभाव के हैं, शर्मीले हैं और इस वजह से ही थोड़ी गड़बड़ हो रही है ना। आपके पर्सन आपको प्यार करते हैं या नहीं? यस, बिल्कुल करते हैं, लेकिन थोड़े साई स्वभाव के हैं, शर्मीले हैं, इस वजह से वो अपने दिल की बातों को किसी के सामने रखने में बहुत ज़्यादा झिझक महसूस करते हैं। आपने ध्यान से मेरी बात सुनी, वो बहुत ज़्यादा झिझक महसूस करते हैं। वो अपने घर में इकलौते बेटे हो सकते हैं या इकलौती लड़की हो सकती है, इस वजह से बेटी हो सकती है, तो इस वजह से ही उनको अपने जज्बात, फीलिंगों को दूसरों के सामने रखने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। और वही बात है कि वो आपको भी अपने दिल की बात नहीं बताते होंगे, बिल्कुल भी नहीं बताते होंगे। उनको एडवेंचर पसंद है, आप दोनों का रिश्ता लॉन्ग डिस्टेंस हो सकता है और वो एक ट्रैवलिंग के थ्रू अपनी जॉब या बिजनेस करते होंगे। वो अपने एक जॉब बिजनेस में बहुत ज़्यादा आग-, आगे है, वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, उनकी अपनी एक पहचान भी है, उन्होंने अपना एक नाम भी कमाया है, फेमिनिज्म भी है, मतलब एक अच्छा फेम बनाया है गाइस, फेमस है वो और बहुत ज़्यादा स्ट्रांग भी है। लेकिन जब प्यार की या फिर फीलिंगों की बात आती है तो वो थोड़ा थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा उनको एक डिप्रेशन या फिर बहुत ज़्यादा वो सोच लेते हैं कि सामने वाला इंसान क्या रिएक्ट करेगा। वो अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में तो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, लेकिन इमोशनल वाइज उनकी लाइफ बहुत ज़्यादा दुखी है या सैड है, इस तरह से ही मैं कहूँगी, क्योंकि वो अपने आप को तो खुश रखना जानते हैं, बहुत ज़्यादा अकेले भी खुश रहते होंगे, लेकिन फीलिंगों की बात आ जाए, प्यार की बात आ जाए, इमोशंस की बात आ जाए तो उससे दरकिनार कर लेते हैं और साइड होते हैं। थोड़े इमोशनल वाइज वो इमेच्योर भी है, ओके, और उनको थोड़ा गुस्सा भी आता है, ओके। और आप दोनों की बातचीत अभी हाल फ़िलहाल तो गाइस कुछ लोगों की हो रही है, कुछ लोगों की नहीं हो रही है। अब आप दोनों का रिश्ता कैसा है, चलिए देखते हैं। मैंने बहुत कुछ आगे ही कह दिया, आपके कार्ड ही पॉजिटिव आए हैं तो फिर गाइस ओके, आप दोनों का रिश्ता कैसा है? Clinging to the past, inner voice, awareness, बहुत ज़्यादा अवेयरनेस में रहते हैं आपके पार्टनर, अलोननेस, स्लोइंग डाउन, वही है। बॉटम ऑफ the deck हमारे पास है कंपैरिजन, ओके। तो गाइस आपके जो पार्टनर की जो Situation है वो आप दोनों के रिश्ते को लेकर जो वो सोचते हैं आपको लेकर वो है, उनके मन में थोड़ा डर है आपको लेकर, इस वजह से वो बहुत ज़्यादा अवेयरनेस में रहते हैं। लेकिन उनकी जो इंट्यूशन पावर है वो बहुत ज़्यादा तेज़ है। मैंने आगे ही कहा कि बहुत कम बोल आ, मतलब कि वो अपनी फीलिंगों को नहीं जताते हैं, इस वजह से बहुत ही कम बोलते होंगे और बहुत ही एक फीलिंग को लेकर थोड़े रुके होंगे। तो उनकी इंट्यूशन पावर बहुत ज़्यादा तेज़ होने की वजह से वो आपकी सारी फीलिंगों को भांप लेते हैं और जान लेते हैं कि आप उनके बारे में क्या सोचते हो, और वो बहुत ही अच्छी तरीके से जानते हैं कि आप उनको प्यार करते हो और वो आपको लेकर यही मानते हैं कि आपके जैसा अमेजिंग पर्सन उन्होंने कहीं नहीं देखा है। वो आपको मानते हैं कि आप सर्वगुण संपन्न हो, मतलब आप सभी तरह से बहुत ही ज़्यादा अच्छे हो, ब्रिलियंट हो, इंटेलिजेंट हो, सुलझा हुआपन भी है, ठहराव भी है, थोड़ा मस्ती मजाक का एक आपका नेचर भी है। तो आपका जो एक आपके जो पूरे के पूरी सारी ही क्वालिटी उनको पसंद है, इस वजह से मैंने कहा कि वो आपको सर्वगुण संपन्न समझते हैं और वो आपको लेकर यही मानते हैं कि वो आपके साथ ही आना चाहते हैं। अब आप अपने पार्टनर को लेकर यही सोचते हो कि वो मुझे अपनी फीलिंग क्यों नहीं बताता है, वो मुझे मैसेज या फ़ोन नहीं क्यों करता है, मतलब वो मुझे मैसेज क्यों नहीं करता है, फ़ोन क्यों नहीं करता है, इसको तो मेरी फ़िक्र ही नहीं है। आपकी इंट्यूशन पावर भी बहुत ही अच्छी है, क्योंकि मैंने आगे ही कहा कि आपकी क्वालिटी जो है वो बहुत ही बेहतरीन है, आपके गुण, आपके नेचर बहुत ही खूबसूरत है और आप बाहरी और अंदर अंदरूनी पूरे तरीके से खूबसूरत पर्सन हो। इस वजह से आप अपने पर्सन को लेकर यही मानते हो कि ऐसी तो कौन सी मेरे अंदर बात है जो इसको मेरे साथ बातचीत करनी पसंद नहीं है, या फिर मेरे साथ वक्त बिताना उनको अच्छा नहीं लगता है। ये सब कुछ आप बहुत ज़्यादा सोच लेते हो, कभी-कभी तो ओवर हो जाता है और आप नेगेटिविटी में चले जाते हो कि ऐसा तो क्या मुझ में नहीं है जो ये पर्सन को मुझसे बातचीत करने के लिए भी सौ बार सोचना पड़ता है। यही आपकी अभी तो आप दोनों के रिश्ते को लेकर आप यही सोचते हो, लेकिन आपके पर्सन तो आपको लेकर अमेजिंग सोचते हैं गाइस, वेरी नाइस। और उनकी जो वो जब भी अकेले होते हैं वो आपके बारे में ही सोचना पसंद करते हैं। और ये जो स्लोइंग डाउन का कार्ड वो आपकी एनर्जी है उनको लेकर कि ये इतने स्लो क्यों हैं, वो अपनी फीलिंग बताते क्यों नहीं है, मेरी तारीफ़ के दो बोल बोलते क्यों नहीं हैं, मेरे बारे में तो कुछ कहते ही नहीं है, मुझे पूछते भी नहीं है कि आप क्या कर रहे हो, खाना खाए कि नहीं, ये भी नहीं करते हैं। तो मैं किस तरह से आपकी फीलिंगों को अंडरस्टूड करूँ, लेकिन आप उनकी फीलिंगों को पूरी तरीके से समझने की कोशिश ज़रूर करते हो। ओके, अब हम देखते हैं कि आप दोनों का फ्यूचर क्या है। चलिए देखते हैं। Universe divine, not for you, peace, to the sea, deep knowing, very nice. Bottom of the deck हमारे पास है इमेजिन। ओके, तो आप दोनों का फ्यूचर बहुत ही अच्छा है, क्योंकि आगे चलकर आप दोनों ही एक दूसरे को समझने वाले हो, अंडरस्टूड करने वाले हो। लेकिन आप दोनों के रिश्ते में कुछ एक, आप दोनों एक दूसरे को लेकर जो सोच रखते हो या किसी भी तरह की एक नोक-झोंक है मन में है, कभी भी शब्दों में नहीं बताई है, लेकिन जो मन में है वो भड़ास आप दोनों एक, मैंने आगे ही कहा कि लॉन्ग डिस्टेंस है तो अभी आप नहीं मिले होंगे या फिर एक दो बार ही मिले होंगे, और जो लोग मिल रहे हैं एक दूसरे से फिर भी वो अपनी भड़ास नहीं निकाल रहे हैं, तो जब आप दोनों साथ में होंगे तब एक दूसरे को अपनी भड़ास भी बताने वाले हो, अच्छी बातें भी करने वाले हो और एक दूसरे के साथ एक अच्छा वक्त भी बिताने वाले हो। आप दोनों का फ्यूचर बहुत ही अच्छा और प्यारा है। और आप कहीं हद तक ये सोचते हो कभी-कभी कि ये मेरे साथ माइंड गेम तो नहीं खेल रहा है, इसको मेरे साथ कुछ सी भी तरह का मतलब तो नहीं है, मेरा सिर्फ फ़ायदा उठा रहा है और मेरे साथ वक्त तो बिता रहा है और कुछ सी भी तरह का इसको कोई मतलब नहीं है। इस तरह से आप कभी सोचते हो तो ऐसा कुछ नहीं है। वो आपको लेकर अच्छा सोचते हैं। वो आपके साथ जब होते हैं तब उनको एक सेटिस्फिकेशन मिलता है, एक पीस मिलता है और वो काम महसूस करते हैं। इस वजह से वो आपके साथ ही फ्यूचर देखते हैं। ओके, अब देखते हैं गाइस कि आप दोनों की शादी 2022 में होगी या नहीं। Universe divine, page of swords, the hangman, three of pentacle, bottom of the deck हमारे पास है एस ऑफ सॉर्ड्स। ओके, तो गाइस आप दोनों जो शादी की बात आप सोच रहे हो तो डिवाइन टाइमिंग ही है गाइस। ओके, क्योंकि यहाँ पेज ऑफ सॉर्ड की एनर्जी और यहाँ थ्री ऑफ पेंटिकल की एनर्जी और वो भी मेजर अरकाना कार्ड के साथ, इसका मतलब यही होता है कि आप दोनों की मन मर्जी नहीं चलेगी। आप जब सोचेंगे तब भी शादी नहीं होगी, आपके पर्सन आप सोचेंगे तब भी शादी नहीं होगी, लेकिन जब गॉड सोचेंगे कि आप दोनों को एक दूसरे के साथ हो जाना चाहिए तब आप दोनों की शादी हो जाएगी। मतलब आप दोनों की शादी को लेकर भगवान ही तय करेंगे कि आपको कब साथ में आना है। ओके, तब तक के लिए अपना पेशेंस बनाए रखिए, अपने गॉड सॉरी अपने पार्टनर के ऊपर जो डाउट कर रहे हो वो डाउट बंद कीजिए। वो आपको ही प्यार करते हैं, लेकिन उनकी जो एक किंग ऑफ कप की जो एनर्जी है उनकी कि ज़्यादा नहीं बोलते हैं, कम बोलना पसंद करते हैं या फिर बिल्कुल भी नहीं बोलते हैं, तो उनका जो नेचर है वो आपको पूरी लाइफ एक्सेप्ट तो करना पड़ेगा। वो बहुत कम ही बोलेंगे, लेकिन वो आपको एक सरप्राइज़ के तौर पर या फिर किसी भी तरह की गिफ्ट के तौर पर अपनी फीलिंग हर बार साझा करेंगे जब आप साथ में होंगे। ओके, तो पेशेंस बनाइए, वो आपको सामने से ही आकर प्रपोज भी करेंगे और आपके साथ शादी भी करेंगे। थोड़ा अभी आपको रुकने के लिए कहा जा रहा है, तो पेशेंस बनाइए और अपने ऊपर ध्यान दीजिए और सेल्फ लव कीजिए और मेडिटेशन कीजिए। और आपके लिए ये बात भी आ रही है कि आप सोलमेट या ट्विन फ्लेम की जर्नी में हो, इस वजह से आप दोनों के रिश्ते में थोड़ी उतार चढ़ाव आ रहे हैं, तो ट्विन फ्लेम और सोलमेट की जर्नी कैसी होती है उसके बारे में ज़रा जानिए, तो आपको पता चल जाएगा कि ये उतार चढ़ाव इस जर्नी में होते ही है। ओके, और एक बात मैं कहना चाहती हूँ कि चलिए देख लेते हैं कि आप दोनों के रिश्ते में थर्ड पार्टी है या नहीं। Four of pentacle, the emperor और eight of pentacle, bottom of the deck है टेन ऑफ पेंटिकल। ओके, तो आप दोनों के रिश्ते में जो थर्ड पार्टी है वो मेल या फीमेल नहीं है। ओके, लेकिन उनकी कैरियर ही उनकी थर्ड पार्टी है। वो अपनी कैरियर को पूरी तरीके से स्टेबल बनाना चाहते हैं, तभी वो आपको लेकर कुछ कहेंगे, वरना वो अपने कैरियर में ही ध्यान देंगे। इसलिए मैंने कहा कि पेशेंस बनाइए और अभी आप अपने ऊपर ध्यान दीजिए, सेल्फ लव कीजिए, अपनी लाइफ में आगे बढ़ने की कोशिश कीजिए। बाकी आपके पर्सन आपको ही प्यार करते हैं, आपके साथ ही आना चाहते हैं, आपके लिए खूबसूरत फीलिंग भी रखते हैं और उनके मन में आपको लेकर किसी भी तरह का डाउट नहीं है। वो आपको पूरी तरीके से सर्वगुण संपन्न समझते हैं कि आपके जैसा पार्टनर मिलने का मतलब है कि पूरा स्वर्ग मिल गया, इस तरह से वो मानते हैं। वो आपके साथ ही अमेजिंग फीलिंग महसूस करते हैं। तो थोड़ा रिलैक्स हो जाइए और अभी खुश रहिए और अपने ऊपर ध्यान दीजिए और इस तरह से मानिए कि मेरा पार्टनर मेरे साथ ही होगा। आप मैनिफेस्ट जिस तरह से करेंगे वैसा ही आपको मिलेगा। इसलिए मैं कह रही हूँ पॉजिटिव मैनिफेस्ट कीजिए। आपके पसंद तो पॉजिटिव मैनिफेस्ट कर रहे हैं, वो आपके साथ ही फ्यूचर देखते हैं। आपको ही थोड़ा डाउट है तो पॉजिटिव मैनिफेस्ट कीजिए, जिससे आप दोनों का रिश्ता पूरी तरीके से जल्दी से जल्दी आप एक हो जाओ और स्ट्रांग बन जाए आप दोनों का रिश्ता। ओके, ये है आपकी रीडिंग। अगर आपको रीडिंग अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करें, कमेंट करके जरूर बताइए। Bye guys.